beingenglishclasses, your master key towards perfection.
दोस्तों, beingenglishclasses में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फर्स्ट ईयर PUC का पोयम जिसका नाम है if i was a tree, जिसे मुन्नागुडु चिन्नास्वामी ने लिखा है, इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो if i was a tree, जब भी इंग्लिश में इस तरह के जो सेंटेंस बनते हैं, if I were a bird, if I were a prime minister, इसका मतलब होता है कि वो जो इंसान होता है वो इमेजिन कर रहा है, वो सोच रहा है कि अगर मैं ऐसा होता तो, ऐसा होता हुआ तो नहीं है, लेकिन वो ऐसा सोचता है कि अगर ऐसा होता तो क्या होता। तो ठीक उसी तरह से जो ये जो पोएट है ये सोच रहा है कि अगर मैं एक पेड़ होता तो क्या, कैसे होता, तो हालात कैसे होते, क्योंकि मुन्नागुडु चिन्नास्वामी जो है ये एक लोअर कास्ट कैटेगरी से या एक लोअर कास्ट, अ, फैमिली से इनका ताल्लुक है। यानी कि मुझे सबसे पहले आप लोगों को ये लेसन, ये पोएम सिखाने से पहले मुझे आप लोगों को कुछ बैकग्राउंड बताना है इस पोएम के ताल्लुक से। तो जैसे कि हम लोग सबको पता है कि इंडिया में बहुत सारे रिलीजन्स हैं और इन सारे रिलीजन्स में हिंदुइज्म एक सबसे बड़ा रिलीजन है, मेजोरिटी में हिंदुइज्म है। तो हिंदुइज्म में एक प्रथा होती है जिसमें चार वर्ण, वर्ण होते हैं। तो सबसे पहला वर्ण जो होता है, जो अपर क्लास होता है, वो होता है ब्राह्मण, जिनका काम होता है कि वो एक तरीके के स्कॉलर्स होते हैं और बहुत सारी पढ़ाई करते हैं और लोगों को शिक्षा देते हैं। मंदिरों में आप लोग देखोगे कि ब्राह्मण जो होते हैं वो एक तरीके से प्रीस्ट का काम करते हैं। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें पता है ऑलरेडी, लेकिन मुझे आप लोगों को सिखाने से पहले मुझे एक बैकग्राउंड सेट करना है और आप लोगों को ये सारी चीज़ें बतानी है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो सबसे पहले जो होता है वो होता है ब्राह्मण, उसके बाद में होता है क्षत्रिय। क्षत्रिय जो होते हैं वो, वो उस कैटेगरी में आते हैं जो रूलर बनते हैं। रूलर का मतलब होता है जो शासक बनते हैं, क-, राजा महाराजा या सिपाही, सोल्जर, ये सारी चीज़ें क्षत्रिय कैटेगरी में आते हैं। ये जो लोग होते हैं क्षत्रिय, ये अपने आप में बहादुरी के लिए काफ़ी जाने माने होते हैं। तो उसके बाद जो तीसरा वर्ण होता है वो होता है वैश्य, यानी कि जो प्रोफेशनल होते हैं, जो व्यापारी जो लोग होते हैं, जो बिजनेस करते हैं या जो फार्मर होते हैं, इनको वैश्य कैटेगरी में रखा गया होता है। और सबसे लास्ट कैटेगरी जो होती है वो होती है शूद्र, यानी कि लोअर कैटेगरी। तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि इंडिया में ये चार वर्ण होते हैं और जातिवाद काफ़ी हम देखते हैं इंडिया में कि अपर कास्ट के जो लोग होते हैं वो लोअर कास्ट को किस तरह से, अ, ह्यूमिलेट करते हैं, इंसल्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। तो लोअर कास्ट में जो शूद्र कैटेगरी में जो लोग आते हैं, जो हमारे भाई हैं, वो अक्सर एस सी, एस टी इस तरह की कैटेगरी में आते हैं, शेड्यूल ट्राइब या शेड्यूल कास्ट, इस तरह से। तो जो इतिहास गवाह है, इतिहास में ऑलरेडी ये सारी चीज़ें मौजूद है कि जहाँ अपर कास्ट लोगों ने लोअर कास्ट लोगों को काफ़ी अत्याचार किया। यानी ये ये जो लोअर कास्ट जो लोग हैं, ये काफ़ी सालों से, या तो मैं कहूँ कि हज़ारों सालों से, लगभग तीन हज़ार सालों से जो अपर कास्ट लोगों की जो मनमानी है वो सहते आए हैं। किस तरह से, यानी कि कैसे? जो लोअर कास्ट लोग हैं उन्हें पानी नहीं दिया जाता था, उन्हें अलाउ नहीं किया जाता था। जो गाँव के अक्सर ये जो होते हैं ना, ये गाँव में ये ज़्यादा पाए जाते हैं, जो ये discrimination on the basis of caste, creed, religion, colour, ये सारी चीज़ें जो होती है, भेदभाव, जाति में भेदभाव और जो भी भेदभाव होते हैं ना, ये अक्सर गाँव गाँव में ज़्यादा पाए जाते हैं, सिटी में उतना नहीं पाए जाते हैं। सिटी में लोग काफ़ी पढ़े लिखे होते हैं और सुशिक्षित होते हैं, तो ये सारी चीज़ें वो फॉलो नहीं करते होते हैं, लेकिन कम पैमाने पर आप लोग देखोगे कि जातिवाद का पालन किया जाता है। लेकिन गाँव में ये ज़्यादा अपनी चरम सीमा पर होती है। गाँव वाले जो होते हैं ये चीज़ों को ज़्यादा मानते हैं। तो मेरा मेरा कहना ऐसा था कि जिसे हम लोअर कास्ट लोगों को एक और एक नाम से जाना जाता है, जिसे कहते हैं हम दलित समाज, ठीक है। तो काफ़ी अत्याचार हुए हैं, जैसे कि आप लोगों को मैं अगर गिनाऊँ तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे कि पहले ज़माने में या इतिहास में ऐसा हुआ करता था कि जो लोअर कास्ट लोग थे उनको ज़बरदस्ती कुछ ऐसे काम दिए जाते थे जो गंदगी से भरे होते थे। अपर कास्ट लोग जो लोग होते थे, ये जो लोग होते थे, ये लोअर कास्ट लोगों को इस तरह के काम कराए जाते थे, जैसे कि किसी मरे हुए जानवर की खाल निकालना, ये सारे काम, और लेदर वर्क, जो जो लेदर का काम करते हैं, और बूट वगैरह सिलते हैं, शूज़ वगैरह सिलते हैं। तो ये जो जो लोग होते थे, या नाले न, नाले की जो गंदगी साफ़ करना, ये सारी चीज़ें कौन करता था? लोअर कास्ट के लोग करते थे। इन लोगों ने खुद से ये काम अपनाया नहीं था, उन्होंने इसे चूज़ नहीं किया था, बल्कि जो अपर कास्ट के जो लोग थे उन्होंने ये काम उन पे लाद दिए थे लोअर कास्ट लोगों के ऊपर, ठीक है। और लोअर कास्ट लोगों पे ज़्यादा अत्याचार भी हुए हैं, जैसे कि इन लोगों को अपर कास्ट लोगों के इलाके में अपने घर बांधने की इजाज़त नहीं थी। तो जो लोअर कास्ट की जो कम्युनिटी, उनका जो समाज था, वो हमेशा अक्सर गाँव के बाहर इनका इनके जो घर होते थे और कबीले वगैरह होते थे, तो ये गाँव में कभी दाखिल नहीं होते थे, गाँव में आना जाना ज़्यादा ज़्यादा नहीं हुआ करता था। फिर और क्या, और ऐसा भी होता था कि जो लोअर कास्ट के जो लोग थे उन्हें जो गाँव का जो कुआँ होता था वहाँ से पानी निकालना इनके लिए अलाउड नहीं था। जब तक अपर कास्ट के लोग पूरी तरह से पानी नहीं ले लेते थे तब तक लोअर कास्ट लोगों को कुएँ के नज़दीक आने की इजाज़त नहीं थी। और एक एक ऐसे भी अगर एक हद तक मैं ऐसा कहूँ तो कुछ कुछ गाँव में ऐसा भी था कि लोअर कास्ट लोगों को बिल्कुल ही मना किया जाता था गाँव गाँव के कुएँ से पानी निकालने के लिए। और क्योंकि अपर कास्ट लोगों का ऐसा मानना था कि जो लोअर कास्ट लोग थे वो गंदगी से भरे काम किया किया करते थे, इसीलिए उनके जो शरीर थे वो गंदे गंदे थे। इसीलिए अपर कास्ट लोग लोअर कास्ट लोगों से दोस्ती करना ज़्यादा पसंद नहीं किया करते थे। और वो ऐसा समझते थे कि अगर ये अगर ये पुराने ज़माने में हुआ करता था, इस तरह की जो सोच थी वो पुराने ज़माने में थी। अब के हालात थोड़े से बदल चुके हैं और सुधर चुके हैं। लेकिन पुराने ज़माने में क्या हुआ करता था कि जो लोअर कास्ट के जो लोग थे, अगर वो उनकी जो परछाई अपर कास्ट के लोगों के शरीर पर अगर गिरती तो अपर कास्ट के जो लोग थे वो ऐसा समझते थे क्योंकि लोअर कास्ट की जो परछाई है वो हमारे पर गिरी है, तो ये जो परछाई भी वो गंदे मानते थे। और जैसे ही अगर परछाई उनके ऊपर गिरती तो लोग अपर कास्ट के जो लोग थे वो नदी की तरफ दौड़ लगाते थे नहाने के लिए। इस तरह की ट्रीटमेंट पुराने ज़माने में लोअर कास्ट लोगों को दी जाती थी। और अगर मैं कहूँ तो लोअर कास्ट लोगों को ज़मीन पर थूकना भी मना था, वो ज़मीन पर थूक भी नहीं सकते थे। आज के ज़माने में आप देखोगे अक्सर जो हमारे जो सरकारी दफ्तर होते हैं, सरकारी ऑफिसेज होते हैं, वहाँ पर आप देखोगे सरकारी ऑफिस के बाहर जो दीवार वगैरह होती है बिल्डिंग, वहाँ पर अक्सर आप देखोगे कि ना लोग थूकते हैं। तो लोग आज के ज़माने में बिना झिझक कहीं पर भी रोक बिना किसी रोक टोक के थूक सकते हैं। लेकिन पुराने ज़माने में लोअर कास्ट लोगों को थूकना भी मना था और इसीलिए उनको उनके गले में एक तरीके का एक बर्तन लटकाया जाता था मिट्टी का, जिसमें जब भी उनको थूकना हो तो फिर वो उस मिट्टी के बर्तन में थूक थूका करे। और लोअर कास्ट लोगों के पैरों पे झाड़ू बांधी जाती थी कि जब वो चले तो उनकी जो धूल है वो भी साफ हो जाए, ऐसे अपर कास्ट लोगों की मानना था, ठीक है। तो इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं आप दे आपको मैं दे सकता हूँ जहाँ पर लोअर कास्ट लोगों को, यानी कि जो दलित समाज के जो लोग हैं उन पर अत्याचार हुए। देखो, मैं यहाँ पर किसी समाज के खिलाफ नहीं हूँ, मैं ये नहीं कहता कि एक कम्युनिटी अच्छी है और दूसरी कम्युनिटी बुरी है। मैं आप लोगों के सामने आईना दिखाना चाहता हूँ कि पुराने ज़माने में क्या हुआ करता था, ठीक है, और जिसके बेस पर ये पोएम है जो लिखी गई है। तो जो ये जो पोएट है मुडनाकुडु चिन्ना स्वामी, ये जो इंसान है इसने ये सारे अत्याचार सहे हैं और इसीलिए वो चाहते हैं कि काश मैं एक इंसान होने के बजाय एक पेड़ होता तो काफ़ी अच्छा होता। तो और मैं बहुत सारी चीज़ें आप लोग को बहुत बता सकता हूँ, जैसे कि आप लोग को पता होगा एक, एक जाने माने शख्स है जिनका नाम है डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर। तो इनके बारे में आप लोगों ने सुना होगा क्योंकि ये ज़्यादा फेमस है। और जब भी बचपन में स्कूल में इनको जो अत्याचार हुआ, इन, इन्हें क्लासरूम के अंदर बैठने की भी इजाज़त नहीं थी, तो वो क्लासरूम के बाहर बैठकर पढ़ाई करते थे। और भी बहुत सारे अत्याचार उन्होंने सहे हैं। उनके बेस पर उनकी जीवनी के ऊपर बहुत सारे ऐसे पिक्चर्स आए हुए हैं। तो ऐसे अक्सर हमारी मूवीज़, इंडियन बॉलीवुड मूवीज़ में या इंडियन सिनेमा में लोअर कास्ट लोगों के ऊपर जो अत्याचार हुए, इसके बारे में बहुत सारे मूवीज़ आप लोग को मिल जाएंगे। कमेंट्स में आप मुझे बताइए कि आपको, आप लोगों ने ऐसी कौन सी मूवीज़ देखी है। अगर आपको कोई मूवीज़ का नाम पता हो तो आप कमेंट में लिखकर मुझे बोल सकते हैं। इतनी सारी जानकारी आपके लिए काफ़ी है आप लोगों को समझाने के लिए कि पुराने ज़माने में क्या हुआ करता था और लोग कैसे एक दूसरे के साथ रहते थे। तो if I was a tree, Mudnakudu Chinnaswamy. Pre reading activity. Do you think that being a tree is more convenient? Convenient का मतलब होता है आसानी, than being a human being. तो सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ पर है वो ये है कि इंसान होने के बजाय अगर कोई, कोई पेड़ बन जाता तो क्या वो उसके लिए आसानी होती, और कैसे आसानी होती? अगर वो पेड़ बनता तो क्या आसानी होती? तो यहाँ पर पिक्चर में आप लोग देखोगे एक गाय है जो एक पेड़ के करीब अपना जिस्म घिस रही है। तो इसके बारे में पोएम में ऑलरेडी काफ़ी जिक्र किया गया है, तो हम लोग में, हम लोग उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। If I was a tree the bird wouldn't ask me before it built its nest what caste I am. देखो इंडिया में ना बहुत सारे रिलीजन हैं, बहुत सारे धर्म हैं, और फिर उस धर्म में जाति है, यानी कि उस जाति के अंदर भी कास्ट है, जैसे कि कास्ट है फिर सब कास्ट है। अगर मैं एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के बारे में कहूँ तो वो कम्युनिटी भी बहुत सारे अलग-अलग सब कम्युनिटी में डिवाइड है, ठीक है। और जब बात आती है कि रिश्ता वगैरह तय करना, तो उस वक्त काफ़ी चीज़ें देखी जाती है कि कुंडली मिलाई जाती है, फिर और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। क्योंकि ये जो लेसन, ये जो पोएम है, ये हिंदुइज्म की जो थिंकिंग है, जो कल्चर है, इसके ऊपर बेस्ड है। तो हम लोग ज़्यादातर हिंदुइज्म कल्चर और ट्रेडिशन के बारे में बात करने वाले हैं। तो अक्सर क्या होता है कि ना किसी भी कम्युनिटी का इंसान हो, अब गांव में अक्सर ऐसा देखा गया है कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी एक एरिया में रहती है, तो वहाँ पर आपको सिर्फ उसी कम्युनिटी के घर दिखाई देंगे। फिर अगर आप दूसरी गली छोड़ोगे तो वहाँ पर दूसरी गली में दूसरे कम्युनिटी के लोग दिखाई देंगे। तो क्या होता है कि गांव में अक्सर ना कि एक कम्युनिटी के लोग दूसरी कम्युनिटी में मिक्स नहीं होते, वो अपना घर दूसरे कम्युनिटी के एरिया में नहीं बांधते और दूसरे कम्युनिटी के लोग दूसरे कम्युनिटी के लोगों को आने के लिए भी नहीं देते। यानी कि अगर मैं, अगर मैं कहूँ तो सपोज मान लो कि मुझे अपना घर बेचना है किसी को, ठीक है, मुझे अपनी जगह, जगह अपनी प्रॉपर्टी बेचनी है किसी को, तो मैं क्या करूँगा कि मैं ऐसा इंसान ढूंढूंगा जो मेरे ही कम्युनिटी का हो, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मेरे कम्युनिटी का ही इंसान मेरे एरिया में आकर रहे। मैं ऐसा नहीं चाहूँगा कि कोई और या दूसरे कम्युनिटी का इंसान मेरे पा-, मेरे जगह में आकर रहे और वहाँ पर घर बनाए, ठीक है। यह हर जगह ऐसा होता है, हर कम्युनिटी में आप लोग देखोगे, हर गांव में ऐसा होता है कि, कि एक पर्टिकुलर एरिया में गांव के वहाँ के लोग नहीं चाहते कि दूसरे कम्युनिटी के लोग उनके एरिया में उनके घर पर, घर के आसपास आकर रहे। तो अक्सर ऐसा देखा गया है कि गाँव में जो अपर कास्ट के जो लोग होते हैं, मैं ये नहीं कहूँगा कि वो अपर कास्ट लोग कौन हैं, उनके नाम मैं नहीं लूँगा, बस मैं यहाँ पर दो कास्ट के बारे में बात करूँगा, दो कम्युनिटी के बारे में बात करूँगा, एक है अपर कास्ट, एक है लोअर कास्ट, ठीक है। तो जो अपर कास्ट के जो लोग होते हैं वो अक्सर लोअर कास्ट के घरों के आसपास अपने घर नहीं बनते, और अपर कास्ट के लोग ये भी नहीं चाहेंगे कि लोअर कास्ट के लोग उनके आसपास कहीं घर बंधे। तो यहाँ पर जो पोएट है वो कहते हैं कि अगर मैं मैं एक पेड़ बन जाऊंगा तो जो परिंदे हैं, पंछी है, वो मेरे ऊपर आकर जब घर बनेंगे, अपना घरौंचा बनेंगे, उस वक्त वो ये नहीं पूछेंगे कि मेरी कास्ट कौन सी है। जो प्रकृति होती है, जो नेचर होता है, वो कभी डिस्क्रिमिनेट नहीं करता, वो कभी भेदभाव नहीं करता। अगर मैं कहूँ कि जो सूरज की जो रोशनी है वो अक्सर हर एक पर बराबर गिरती है। ऐसा तो नहीं होता कि सूरज की जो रोशनी है वो नारियल के पेड़ पर ज़्यादा गिरती है और जो आम का जो पेड़ है उस पर कम गिरती है, ऐसा तो नहीं होता। जब सूरज की रोशनी गिरती है तो वो सारी चीज़ों पर बराबर से गिरती है। तो और और बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे सकता हूँ मैं आपको, जैसे कि समझिए कि जब बारिश गिरती है तो बारिश एक इंसान पर ज़्यादा और दूसरे इंसान पर कम गिरती है, ऐसा तो नहीं होता। बारिश हर जगह बराबर गिरती है, वो समुद्र, नदी, नाले हर जगह बराबर गिरती है। उसी तरह से जो पोएट है वो कहता है कि अगर मैं एक पेड़ बन जाऊंगा तो जो परिंदे है मुझ पर घर बनने से पहले मेरी कास्ट नहीं पूछेंगे। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि इंडिया में अक्सर ऐसा देखा गया है कि जब भी कोई किसी इंसान दूसरे इंसान से मिलता है, एक नया इंसान जब किसी अनजाने इंसान से मिलता है तो सबसे पहले उस इंसान को एक कुतूहल होता है कि इस ये जो इंसान से मैं बात कर रहा हूँ इसका नाम क्या है, इसका लास्ट नेम क्या है, इसका रिलीजन क्या है, इसका धर्म क्या है, और फिर उसका जाति क्या है, सब कास्ट कास्ट क्या है। तो अक्सर हम लोग क्या करते हैं, जब भी किसी से बात करते हैं तो हम उसका नाम पूछते हैं। हम नाम क्यों पूछते हैं? क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि वो कौन से धर्म से उसका ताल्लुक है। और फिर जब हमें पता चलता है कि अच्छा ये उस धर्म से ताल्लुक है, फिर हम उसका लास्ट नेम पूछे पूछते हैं, यानी कि हम उसका सरनेम पूछते हैं। हम लोग सरनेम क्यों पूछते हैं? क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि ये कौन से सब कास्ट या कास्ट से इसका ताल्लुक है, ठीक है। तो जहाँ पर भी आप जाओगे, सरकारी ऑफिसेज में जाओगे या पब्लिक प्लेसेस में जाओगे या किसी से मिलना हो, करना हो, किसी नए इंसान से मिलना हो, तो अक्सर हम लोग क्या करते हैं, हम एक दूसरे की कास्ट पूछते हैं। हम कास्ट के बेसिस पर ही उस इंसान से आ, ये सोचते हैं कि हमें उस इंसान से कितनी दोस्ती रखनी चाहिए। तो यहाँ पर जो परिंदा है, परिंदे जो होते हैं वो कभी पेड़ से ये नहीं पूछेंगे कि उस पेड़ की कास्ट क्या है। फिर आगे जाकर हम देख, देख, देखते हैं कि when sunlight embraced embraced me, embraced का मतलब होता है गले लगाना। My shadow wouldn't be defiled, defiled का मतलब होता है, डिफाइल्ड का मतलब होता है नापाक हो जाना, ठीक है। My shadow wouldn't be defiled, तो परिंद ये जो पोएट है वो कहता है कि अगर मैं एक पेड़ बन जाऊंगा और जब सूरज की रोशनी मुझ पर गिरेगी और मुझे गले लगाएगी, क्योंकि क्या होता है कि जो क्योंकि मैं एक इंसान हूँ और मैं एक लोअर कास्ट कैटेगरी से मेरा ताल्लुक है, तो कोई कोई मुझे गले लगाने के लिए तैयार नहीं होता। अपर कास्ट के लोग जो होते हैं वो लोअर कास्ट लोगों को गले नहीं लगाते। तो ये सारी चीज़ें जो पोएट है इन्होंने सही है ये चीज़। वो कहते हैं कि उनको कोई गले लगाना नहीं चाहता, कोई और कम्युनिटी का इंसान उन्हें गले लगाना नहीं चाहता। तो कहते हैं कि अगर मैं एक पेड़ बन जाऊंगा तो जो सूरज की रोशनी है वो मुझे गले लगाएगी। जब मैं एक पेड़ बन जाऊंगा तो लोगों को मेरी परछाई नापाक नहीं लगेगी, क्योंकि मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया कि पुराने ज़माने में क्या हुआ करता था कि जब किसी लोअर कास्ट लोगों की परछाई भी अगर किसी पर गिर जाए तो वो जो इंसान है वो ये सोचता था कि क्योंकि ये लोअर कास्ट की परछाई है तो मैं गंदा हो चुका हूँ, और फिर वो नहाने के लिए दौड़ जाते थे, ये सोचते थे कि शायद वो गंदे हो चुके हैं। My friendship with cool breeze and the leaves would be sweet. तो जो पोएट है वो कहते हैं कि जब मैं किसी से दोस्ती करूँगा तो मेरी दोस्ती भी काफ़ी मधुर और मीठी हो जाएगी। जैसे कि वो कहते हैं कि लोअर कास्ट फैमिली से ताल्लुक़ रखने की वजह से कोई उनसे दोस्ती भी नहीं करना चाहता, यानी कि वो जो पोएट है उसका पूरी तरह से बहिष्कार किया जाता है गांव में। तो वो कहते हैं कि अगर मैं पेड़ बन जाऊंगा तो मेरी दोस्ती जो है वो ठंडी हवा से और पेड़ों के पत्तों से मेरी जब दोस्ती बन जाएगी तो मेरी दोस्ती अधिक मधुर बन जाएगी, ठीक है, और मीठी बन जाएगी। Rain drops wouldn't turn back taking me for a dog eater. Dog eater ये एक तरीके से गाली है जो लोअर कास्ट लोगों को दी जाती है। तो वो कहते हैं कि जब बारिश की बूंदें मुझ पर गिरेंगी, तो जब बारिश की बूंदें ज़मीन पर आएंगी तो बारिश की बूंदें मुझ पर गिरने से कतराएंगे नहीं, बारिश की बूंदें वापस से आसमान की तरफ नहीं जाएंगे, बारिश की बूंदें मुझ पर गिरेंगे, क्योंकि वो ऐसा नहीं सोचेंगे कि मैं लोअर कास्ट से हूँ। When I branch out further from my roots, Mother Earth wouldn't flee. Flee का यहाँ पर मतलब होता है भाग जाना, शाउटिंग फॉर अ बाथ। अभी क्या हो रहा है कि जब मैं इंसान हूँ और मैं लोअर कास्ट कैटेगरी से मेरा ताल्लुक है, तो जब भी मैं किसी की तरफ हाथ बढ़ाता हूँ, दोस्ती का हाथ बढ़ाता हूँ, या जब भी मैं किसी किसी को हाथ लगाने की कोशिश करता हूँ, छूने की कोशिश करता हूँ किसी और इंसान को, तो वो इंसान भाग जाता है, मुझसे दूर भाग जाता है। लेकिन अगर मैं एक पेड़ बन जाऊँगा तो मेरी जो जड़ें हैं जब वो दूसरे पेड़ पौधों की तरफ बढ़ना शुरू करेगी और धरती में और अधिक फैलना शुरू करेगी, तो जो ये धरती माँ है ये मुझसे दूर भागने की कोशिश नहीं करेगी और जाकर स्नान नहीं करेगी, ठीक है। The sacred cow would scrape her body on my bark, scratching Wherever it itched and the 300,000 gods sheltering inside her would touch me. तो हिंदू धर्म में ऐसा माना जाता है कि जो गाय होती है वो पवित्र होती है, और ऐसा भी माना जाता है कि गाय के अंदर यानी गाय के शरीर के अंदर 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है, ठीक है, ऐसा हिंदुइज्म में माना जाता है। तो वो कहते हैं कि इंसान होने की वजह से, लोअर कास्ट कैटेगरी से ताल्लुक होने की वजह से मुझे मंदिरों में अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। तो वो कहते हैं कि अगर मैं एक पेड़ बन जाऊंगा, इससे क्या होगा कि जब गाय अपना शरीर मुझसे रगड़ना शुरू करेगी और जहाँ कहीं भी बदन पर उस गाय को जब वो खुजली आएगी, वो खुजली मिटाने के लिए जब वो अपना शरीर मुझसे रगड़ेगी, उस वक्त गाय के अंदर जितने भी देवी देवताएं हैं उसका स्पर्श मुझसे हो जाएगा। तो वो कहता है कि पेड़ बनने का एक फ़ायदा ये है कि मुझे मंदिर की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं, भगवान खुद चलकर मेरे तरफ आएंगे, ऐसा उसका मानना है। तो यहाँ पर the sacred cow का मतलब होता है, सेक्रेड का मतलब होता है पवित्र, would scrape her body, scrape का मतलब होता है रगड़ना, ऑन my bark, bark यानी कि जो, जो लकड़ा होता है, और जो लकड़े का जो बाहर का जो छिलटा होता है या छिलका होता है उसको बार्क कहते हैं। स्क्रैचिंग वेरेवर इट ईस्ट, ठीक है, जहाँ कहीं भी गाय को खुजली होगी उस जगह गाय क्या करेगी, अपना जो वो उस जगह का जो उस, वो जो जगह है वो पेड़ से रगड़ना शुरू कर देगी। And 300,000 gods sheltering, sheltering का मतलब होता है वास करना यानी रहना। Inside her would touch me. Who knows at the end hacked into pieces of dry wood burning in the holy fire I might be made pure. तो लास्ट में जो लास्ट स्टैंजा है यानी जो लास्ट की जो पैराग्राफ है पोएम का, उसमें जो पोएट है वो कहते हैं कि हो सकता है कि मेरे मरने के बाद यानी जब मैं पूरी तरह से सूख जाऊंगा उस वक्त जो लोग हैं जो मेरी लकड़ियों को काट कर छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे, तो हो सकता है कि वो टुकड़े वो पूजा पाठ और हवन में इसका इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा कि ज-, जो अगर फिर से एक बार मैं अगर आपको कहूँ तो हिंदुइज्म में या हिंदू धर्म में एक और मान्यता है कि जो आग होती है, ठीक है, ये जो आग होती है ये पवित्र मानी जाती है, और इसीलिए जब भी कोई बड़े-बड़े कार्यक्रम, पूजा पाठ या हवन या कोई शादी ब्याह होती है तो वो आग का इस्तेमाल करते हैं और आग के इर्द गिर्द फेरे लेकर वो शादी करते हैं, ठीक है। तो और हवन में भी आग का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, यानी आग जलाई जाती है और, और ये सारी चीज़ें। तो जो हैक्ट का मतलब यहाँ पर क्या होता है, हैक्ट का मतलब होता है काटना, छोटे छोटे पीसेस में काटना। तो जो वो क्या कहता है कि मुझे अपर कास्ट लोगों के घर में जाने की, अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। अपर कास्ट लोग जो होते हैं वो मुझे अंदर आने की इजाज़त नहीं देते घर में। लेकिन अगर मैं एक पेड़ बन जाता तो क्या होता कि जो मेरी लकड़ियाँ हैं उसे उस बहाने उस अपर कास्ट लोगों के घरों में अंदर जाने की बहाना मिल जाता था। यानी कि उन उस तरीके से क्या होता कि जो जो लकड़ियाँ हैं वो अपर कास्ट लोगों के घरों में हवन में जलाई जाती और इस तरह से मैं पूरी तरह से प्योर बन जाता, पवित्र बन जाता या पाक हो जाता, ठीक है। और बिकमिंग, पहला तो ये ऐसा होता, लेकिन दूसरा वो कहते हैं कि अगर ऐसा ना होता तो ऐसा होता कि जो जनाजा होता है ना, पुराने ज़माने में जनाजे जनाजे जो होते थे हिंदुइज्म में ज़्यादातर जो जनाजे होते हैं वो एक्चुअली लकड़ों के बनाए जाते हैं। दो बाम्बुओं को मिलाकर लकड़ियाँ तैयार करके एक वुडन फ्रेम बनाई जाती है। लकड़ी का एक साँचा या फ्रेम बनाया जाता है जिस पर डेड बॉडी रखी जाती है। तो वो कहता है कि अगर मैं एक पेड़ होता और मेरी लकड़ियों को तोड़कर एक फ्रेम बनाया जाता, अर्थी, जिसे अर्थी कहते हैं, अर्थी बनाई जाती जिस पर ऐसे इंसान को सुलाया जाता जिसने कभी गुनाह ही नहीं किए हो, एक धार्मिक इंसान को मुझ पर रखा जाता और फिर ये जो मेरी अर, ये जो अर्थी है मुझे चार लोग अपने कंधे पर लेकर जाते, चार अच्छे लोग मुझे लेकर जाते। इस बहाने से मुझे उन लोगों का स्पर्श मिलता और उस इंसान का भी स्पर्श मिलता, उस महात्मा का भी स्पर्श मिलता जिसके ऊपर उसका जो शरीर है रखा गया है। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो वो कहते हैं कि क्या होता, ऐसा भी हो सकता था कि कोई महात्मा मेरे जो लकड़े हैं उस पर लेटे और फिर उस महात्मा को अंतिम संस्कार करने के लिए ले, ले जाया जाता हो चार लोगों के कंधे पर। इस तरह से मुझे रिस्पेक्ट मिलती, क्योंकि वो कहते हैं कि इंसान होने की वजह से, एक लोअर कास्ट फैमिली में जन्म लेने की वजह से मुझे बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं है और इसीलिए अगर मैं एक लकड़ा लकड़ा बन जाता तो शायद मुझे रिस्पेक्ट दी जाती और वो जो लोग होते हैं वो मुझे अपने कंधों पर लेकर जाते। तो इस तरह से I might be made pure और बिकमिंग द बायर। बायर का मतलब मैंने आपको समझाया कि वुडन फ्रेम को बायर कहा जाता है, अर्थी को बायर कहा जाता है, जनाजे को बायर कहा जाता है। For a sinless body, sinless का मतलब ऐसा इंसान जिसने कभी कोई गुनाह नहीं किए हो उसको सिनलेस कहा जाता है। बी बॉर्न, बॉर्न का मतलब उठाया जाए, ठीक है, लोड किया जाए। Be borne on the shoulders of four good man, ठीक है। चार, देखो जनाजे या अर्थी हो उसे उठाने के लिए चार लोगों की ज़रूरत होती है, चार कंधों की ज़रूरत होती है। तो ये चार लोग कौन होंगे? ये क्रिमिनल तो नहीं होंगे, ये किसी अच्छे काम से ही उन्होंने जनाजे को उठाते हैं, अर्थी को उठाते हैं। तो इस तरह से जो जो पोएट है वो अपनी इमेजिनेशन को एक पोएम के फॉर्म में लिखते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी। और लास्ट में मैं आप लोगों को एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि जो भी कुछ मैंने आप लोगों को इस पोएम में, आप लोगों को इस पोएम में सिखाते वक्त मैंने कहा है, ये सारी की सारी चीज़ें इतिहास में ऑलरेडी घटित हुई है। तो ऐसा मत सोचिए कि मैंने किसी एक कम्युनिटी को टारगेट किया है, मैंने वही सिखाया है जो ये पोएम में सिखाना था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये पोएम समझ में आई होगी। मैंने एक playlist तैयार की है और उस playlist में मैंने सारे के सारे लेसन्स पार्ट वाइज मैंने अपलोड किए हैं, आप जाकर वो playlist देख सकते हो। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की playlist मैंने बनाई है। तो जो कोई भी स्टूडेंट हो जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर से उसका ताल्लुक हो, तो वो जाकर मेरी playlist देख सकते हैं, वहाँ पर आपको सारे लेसन मिल जाएंगे। और देखते रहिए beingenglishclasses के साथ में। Thank you very much.